तो फ्रेंज आज की वीडियो को मारा कुश्चन है इस साइन ठीटा प्लस कॉस्ट ठीटा इक्वल तो रूट तू देन फाइन दे वैल्यो ओफ से टैन ठीटा एंड कॉस्ट ठीटा ठीक है तो इसमें आपको करतना क्या होगा सबसे पहले इसको एक्सपैंड कर लेते हैं तैन ठीटा एंड कॉस्ट ठीटा को हम पहले साइन एंड कॉस्ट ठीटा में चेंज कर लेते हैं कभी भी याद रखने हैं कभी देन ठीटा कॉस्ट ठीटा कॉस्ट ठीटा कॉस्ट से यसा एक हो तो उसे सब से पहले sin और cos की form में change करना है आपको question को solve करने के लिए तो उसे सब से पहले अगर हम इसे change करेंगे तो sin theta upon में cos theta हो जाएगा cos theta होता है हमारा cos theta reciprocal होता है 10 का तो cos theta upon में sin theta अगर आप इसे solve करने जाओगे तो नीचे आएगा हमारा sin theta cos theta और उदर cross multiply कर देंगे हम इसे ऐसे तो यह जाएगा हमारा sin theta sin square theta plus cos square theta जैसे normally हम lthm लेते है जैसे इसका lthm कितना आएगा cos theta sin theta आएगा ठीक है फिर इसको इससे divide करेंगे तो sin theta आएगा आप फिर उपर बाले से multiply कर देंगे sin square theta या फिर आप जो normally fractions को add करते है ऐसे cross करके और ऐसे multiply करके तो ऐसे भी कर सकते है आप इसे तो जब यह चीज़ा आती है तो क्योंकि हमें पता है यह identity बन गई sin square theta plus cos square theta 1 होता है तो 1 upon में आ जाता है हमारा sin theta plus sorry 1 upon में sin theta और cos theta आ जाता है यह हमारा ठीक है यह चीज़ा आती है अब यह हमारा sin theta और cos theta इन दोनों का product की value हमें पता नहीं है तो कैसे निकालेंगे तो जो हमें given है यह इससे हम इससे कुछ करेंगे और जिससे की sin theta cos theta की value निकालेंगे तो sin theta plus cos theta equal to root 2 दे रख है तो आपको करना है बोस side squaring कर देनी है ठीक है तो square करेंगे बोस side तो क्या होगा sin theta plus cos theta का square हो जाएगा और root 2 का भी square हो जाएगा fine तो अब sin square तो cos a plus b का अल इसका लगात हो तो क्या हो जाएगा sin square theta plus cos square theta plus 2ab यानि की sin 2 sin theta and cos theta equal to यह हो जाएगा 2 root 2 का square यानि की 2 हो जाएगा root हट जाएगा ठीक है कट जाएगा root से square हो जाएगा तो उसके बाद आपको करना क्या है क्योंकि हमें पता है इसकी value 1 हो जाएगी sin square theta plus cos square theta की value 1 होती है तो 1 plus 2 sin theta cos theta equal to 2 1 को दर भेज देंगे तो subtract हो जाएगा 2 से तो हो जाएगा 2 sin theta cos theta equal to 2 minus 1 यानि की 1 तो sin theta और cos theta की value कितने आगे हमारी 1 upon 2 यह 2 का जाएगा दूसरी साइड जाएगा तो यह जैसे प्रोक्लम आ जाएगा तो sin theta cos theta की value होगी 1 upon 2 तो अब यह value जो है आपको यहाँ put कर देनी है तो अगर हम put करते है sin theta cos theta की value तो 1 upon 2 यह multiply जाएगा उपर जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा कितना यह बताओ कितना हो जाएगा 2 यानि कि 10 theta plus cos theta की value कितने होगी हमारी 2 Hope you like it Thanks for watching Bye Bye